So hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं GAIL India Limited की। तो वीडियो को आगे कंटिन्यू करूँ उससे पहले अगर अभी तक आपने मेरे चैनल the Mahajan trader को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना। साथ ही आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हो जिसकी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। वहाँ पर आपको निफ्टी और बैंक निफ्टी की काफ़ी कुछ अपडेट्स मिलने वाली है, तो प्लीज़ जाकर एक बार चेकआउट जरूर करना। तो वीडियो को करते हैं कंटिन्यू। GAIL India Limited की अगर हम बात करें तो स्टॉक 179.80 रुपीज़ के अराउंड तक की क्लोजिंग देता हुआ नजर आया। वही अगर आप देखोगे तो स्टॉक में एक बड़ी गिरावट भी हमें नजर आई। मॉर्निंग में ही स्टॉक जो है गैप अप ओपन हुआ था, बट उसके बाद एक बड़े फॉल स्टॉक ने बता दिया। तीन रुपये पैंतालीस पैसे तक ये गिर गया था, नौ पंद्रह से दस पचपन तक। वही अगर देखें उसके बाद स्टॉक ने रिकवरी भी बताई, लगभग एक रु-, एक से डेढ़ रुपये रिकवर कर गया, बट उसके बाद सडन एक फॉल आ गया। तो एक proper upside down momentum stock में नजर आया। यहाँ पर शेयर बढ़ा भी और एट द टाइम गिरा भी। वही अगर देखें तो यहाँ पर जो सारे के सारे पीएसयू स्टॉक्स रहे उनमें भी एक बड़े डाउनफॉल आया। और GAIL India Limited अगर देखा जाए तो पीएसयू स्टॉक्स में से ही एक है। और वही अगर देखें तो मार्केट भी मॉर्निंग में ऊपर, ऊपर की ओर ओपन हुआ था, बट उसके बाद इसमें मार्केट में भी एक फॉल देखने को मिला। एग्जैक्टली स्टॉक्स में भी वही हुआ है। लास्ट फाइव डेज की बात करें स्टॉक कंटिन्यूसली गिर रहा है, बट एक रिकवरी इसमें आ गई थी 22 तारीख के दिन। यहाँ पर अगर देखें 4 से 5 रुपए के अराउंड ये रिकवर कर गया था। एक महीने में रिटर्न अच्छे हैं, लेवल्स भी अच्छे हैं, मैं आगे बताऊंगा। और 6 महीने की बात करें तो इकसठ रुपये अस्सी पैसे के अराउंड तक के रिटर्न स्टॉक ने दिए हैं। GAIL India Limited में अगर देखें अपकमिंग ट्रेडिंग सीजन, अपकमिंग, अ, आने वाले टाइम में आपको बोनस भी मिल सकता है। तो बोनस से रिलेटेड भी एक न्यूज़ है, वो भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। अब बात कर लेते हैं कुछ इंपॉर्टेंट अचीवमेंट्स की। तो new LNG vessels GAIL Urja arrives at Dabhol with first shipment. तो यहाँ पर अगर देखें जो न्यू एलएनजी वेसल है गेल ऊर्जा, यहाँ पर उनकी ओर से इसे बिल्कुल यहाँ पर लाया गया है। तो एक बड़ी अचीवमेंट इनकी ओर से यहाँ पर की जा रही है। यहाँ पर आप देख सकते हो, अ, GAIL new LNG vessel GAIL Urja with its first shipment reached the company Dabhol LNG terminal. तो यहाँ पर जो, अ, गेल ऊर्जा है उसने एलएनजी वेसल को यहाँ पर बिल्कुल, अ, वो लेके आए हैं। और जो यहाँ पर अगर देखा जाए तो डबोल एलएनजी टर्मिनल है वहाँ पर ये लेके आए हैं 21 फ़रवरी 2024 तक।
और ये जो है एक बड़ी अचीवमेंट है। This at another momentous occasion for the company as it mark a new milestone in LNG journey. तो एलएनजी जर्नी में एक काफ़ी बड़ी अचीवमेंट इनकी ओर से की गई है। और यहाँ पर अगर देखें GAIL India Limited ने ऑलरेडी एक इतिहास यहाँ पर रच दिया है, तो एक बड़ी न्यूज़ है और इसका सीधा सीधा इम्पैक्ट स्टॉक के ऊपर पड़ेगा। और किस तरीके से यहाँ पर बिजनेसेस को आगे बढ़ाया जा रहा है GAIL India Limited की ओर से, वो चीज़ें भी यहाँ पर हमें देखने को मिलती है और इन्हीं चीज़ों का इम्पैक्ट जो है सीधा सीधा स्टॉक के ऊपर पड़ता है। तो इस चीज़ के ऊपर भी आपको यहाँ पर फोकस करना चाहिए। It shall also make significant contribution toward securing India's energy needs by realizing adequate availability of natural gas. तो यहाँ पर अगर देखें एक बड़ा कंट्रीब्यूशन है इंडिया की जो एनर्जी नीड्स है उसके लिए, तो एक बड़ी न्यूज़ है, बड़ी न्यूज़ यहाँ पर आ रही है, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर अगर देखें 26 फ़रवरी जो रहेगा एक बड़ा दिन है, क्योंकि यहाँ पर अगर देखें जो गेल की मोनोपोली है उसे ब्रेक करने की तैयारियाँ की जा रही है। जो PNGRB है उनकी ओर से गेल की जो मोनोपोली है उसे यहाँ पर ब्रेक किया जा सकता है। तो यहाँ पर अगर देखा जाए जो यहाँ पर इंटरव्यू शेड्यूल किया गया है, इसमें गेल के जो एग्जिस्टिंग मेंबर है, जो एग्जिस्टिंग मेंबर हैं उन्हें यहाँ पर फॉर्मली देखा जाए तो गेल में पहले काम करते थे, उनकी यहाँ पर उनकी ओर से अगर देखें तो गेल को छोड़ दिया गया और उसकी मोनोपोली ब्रेक करने के लिए PNGBRB ने यहाँ पर एक इंटरव्यू शेड्यूल किया है, तो उसमें कई बड़े डिसीजंस हो सकते हैं। तो यहाँ पर गेल के लिए थोड़ी बहुत मुसीबतें भी आ सकती हैं, इस पॉइंट के ऊपर भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। अब बारी आती है GAIL India Limited में क्या आने वाले टाइम में हमें बोनस मिलेगा, इसका आंसर है यस। हाल ही में अगर देखें रिजल्ट्स आए थे, बजट आया था और बजट में यहाँ पर 2840 करोड़ के अराउंड तक का फंड जो है वो अलॉट किया गया है, जो काफ़ी पॉजिटिव चीज़ है। 2840 करोड़ का फंड अलॉट किया गया है और इसका सीधा सीधा इम्पैक्ट जो है GAIL India Limited के ऊपर पड़ेगा। बोनस यहाँ पर आपको मिलने वाला है। और यहाँ पर अगर देखें गेल के अलावा EIL जो है इसके लिए भी यहाँ पर फंड अलॉट किया गया। तो GAIL India Limited अगर देखा जाए एक बोनस शेयर है, ठीक है, पीएसयू स्टॉक है, बोनस डिविडेंड देता ही देता है। और वही अगर देखें ऑलरेडी ये 5 टाइम्स बोनसेस के अनाउंसमेंट कर चुका है। यहाँ पर बोनस ये दे रहा है 6 अक्टूबर 2008 से। वन एच टू टू का बोनस इन्होंने यहाँ पर दिया था 2008 में पहली बार। फिर उसके बाद अगर देखें सीधे कई सालों बाद 2017, 18, 19 कंटिन्यूसली कंसिस्टेंसी के साथ कंपनी की ओर से यहाँ पर बोनसेस दिए गए one S two three, one S two three दो हज़ार सत्रह अठारह में, वन एस टू वन का बोनस 2019 में दिया गया। और सत्रह अठारह उन्नीस जो है एक तगड़ा बोनस ईयर इसके लिए रहा, ये काफ़ी अच्छी बात है। और वहीं अगर बात कर लें वन एस टू टू का बोनस, फिर इसने कोविड ईयर आ गए थे 2020, 2021 और सीधा इन्होंने दो साल बाद, दो से तीन साल बाद 2022 में वन एस टू टू का बोनस दिया। तो बिल्कुल यहाँ पर वन एस टू टू का बोनस कंपनी की ओर से दिया गया। और अभी अगर देखें 2023 में कोई भी बोनसेस नहीं मिले और जिस तरीके से बजट में फ़ंड अलॉट किया गया है उसे देखकर लग जा लगता है कि कहीं ना कहीं एक बोनस के अनाउंसमेंट आने वाले टाइम में हो सकता है। तो इस चीज़ का भी आपको ध्यान रखना है। तो GAIL India Limited एक बेहतरीन शेयर है, यहाँ पर अच्छे रिटर्न्स इस स्टॉक ने दिए हैं। पहले भी हमने कई बार इसे अच्छा परफॉर्म करते हुए देखा है और काफ़ी बड़ी अपॉर्चुनिटीज़ भी हमें मिली स्टॉक में। और यहाँ पर अगर आप देखोगे वॉल्यूम की अगर बात करें तो वॉल्यूम में भी 86 लाख यहाँ पर अगर देखा जाए 86 लाख का ट्रेड वैल्यू देखने को मिलता है और जो कॉम्बिनेंट डिलीवरी है वो 35 लाख के अराउंड तक का मिलता है। एस्टरडे की भी अगर बात करें तो वन करोड़ का ट्रेड वैल्यू है और 47 लाख के अराउंड तक का कॉम्बिनेंट डिलीवरी स्टॉक में हमें देखने को मिल रहा है। तो ओवरऑल जो वॉल्यूम नज़र आ रहा है वॉल्यूम भी काफ़ी अच्छा है। वही अगर देखें confident petroleum says more industries want to switch to LPG. तो यहाँ पर अगर देखें जो अब यहाँ पर कॉन्फिडेंस पेट्रोलियम है उनकी ओर से कहा जा रहा है कि यहाँ पर आने वाले टाइम में जो इंडस्ट्रीज़ हैं वो आने वाले टाइम में यहाँ पर एलपीजी में स्विच हो सकते हैं। और वही अगर देखा जाए तो ये भी एक काफ़ी इफ़ेक्टिव न्यूज़ हो सकती है यहाँ पर गेल जैसे शेयर्स के लिए। बाय यहाँ पर अगर बात कर लें GAIL India Limited में टारगेट्स की, तो टारगेट्स भी यहाँ पर हम देख लेते हैं। शेर खान की ओर से अगर देखा जाए तो दो सौ रुपये का टारगेट दिया जा रहा है। और वही अगर बात कर ले ग्लोबल एम के ग्लोबल फाइनेंशियल्स की, तो उनकी ओर से भी वन फोर्टी फाइव रुपीज़ का टारगेट यहाँ पर दिया जा रहा है। और वही अगर हम बात कर लें तो स्टॉक जो है यहाँ पर प्रभुदास लीलाधर उनकी ओर से भी वन फिफ्टी सेवन रुपीज़ का टारगेट दिया जा रहा है। तो ओवरऑल यहाँ पर वॉल्यूम की अगर बात की जाए तो वॉल्यूम जो है स्टॉक में वो तो है ही है तगड़ा, बट जो टारगेट्स की बात की जाए तो टारगेट्स में भी आ, कई ऐसे फर्म्स हैं जिनकी ओर से पॉजिटिव रेटिंग दी जा रही है, पॉजिटिव टारगेट्स दिए जा रहा है। बट कई ऐसे फर्म्स भी है जैसे एम के ग्लोबल हो गया, प्रभुदास लीलाधर हो गया, इनकी ओर से टारगेट्स को भी रेड्यूस यहाँ पर किया जा रहा है। तो वही पॉइंट्स के ऊपर भी आपको यहाँ पर फोकस करना चाहिए। तो ओवरऑल जो GAIL India Limited है यहाँ पर ये जो न्यूज़ है ये तो इम्पोर्टेंट है ही है। उसके अलावा एक ऐसा शेयर है जो बोनस दे रहा है। डीआरसी सिस्टम की हम बात करेंगे, DRC system India limited sixty seven rupees का स्टॉक है।
रिटर्न की बात करें तो एक रुपये बीस पैसे तक के रिटर्न दिए, सिक्सटी सेवन रुपीज़ के लेवल पे इसने क्लोजिंग दी लास्ट ट्रेडिंग सीजन। और बोनस कंपनी है, बोनस का अनाउंसमेंट यहाँ पर इसकी ओर से किया जा रहा है। तो कंपनी की ओर से अगर देखा जाए बोनस दिया जाना है तो बोनस कितना दे रही है कंपनी, तो टू एच टू वन का बोनस कंपनी की ओर से दिया जाएगा, यानी एक शेयर के ऊपर दो शेयर यहाँ पर बोनस के मिलेंगे। 27 फ़रवरी 2024 जो है कंपनी यहाँ पर इसके पहले आपको ख़रीदना होगा इस पर्टिकुलर शेयर को, तभी आपको इसके बोनस का बेनिफिट मिलेगा। तो टू एच टू वन के बोनस के लिए आप बिल्कुल इसमें बाइंग की ओर जा सकते हो। तो ओवरऑल काफ़ी कुछ बातें कर चुके हैं हम इन पर्टिकुलर शेयर्स को लेकर इस वीडियो में, GAIL India Limited में। आगे लेवल्स भी हम देखेंगे किसी और वीडियो में। तो I hope आपको ये वीडियो हेल्पफुल और अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना, और कोई भी स्टॉक में अगर आप इन्वेस्टमेंट कर रहे हो तो इन शेयर्स का एक बार एनालिसिस जरूर करना। साथ ही टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लो, जिसकी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। वहाँ निफ्टी और बैंक निफ्टी की अपडेट आपको मिलने वाली है, जाकर चेकआउट कर।